स्टेटमेंट की तरफ हम जाते नहीं टेकनिकल लेंगवेज में आपको सुपर पोजीशन थेरम आपने अच्छे से वहाँ अंडश्टूर किया है फिर से मैं आपको पहले बता देता हूँ कि सुपर पोजीशन थेरम का स्टेटमेंट कैसा है ठीके मैं आपको बोल कर यहाँ बताता हूँ लिख के देने कि मुझे कोई जरूरत नहीं है क्योंकि superposition theorem की concept आपको पहले से ही पता है देखो मानो ये एक network है तो इस network में ये आपके understanding के लिए मैंने draw किया है ये valid network है या नहीं ये check करने के लिए यहां मत बेट जाना है क्योंकि ये सिर्फ आपके understanding के लिए मैंने आपको ये network draw करके दिया है तो सिर्फ आपको बताने के लिए देखो मानो अगर आपको इस two ohm resistor में से current पुछा है ठीक है कि two ohm resistor में से current निकालो तो आप nodal analysis, mesh analysis, source transformation ऐसे various ways लगा कर इस two ohm resistor में से current निकाल सकते लेकिन आपके पास और एक method थेवेनिस नौटर theorem भी है बहुत सारी methods है लेकिन आपके पास एक बहुत ही important एक theorem है जिसका नाम है superposition theorem देखो superposition theorem थोड़ा lengthy हो जाता है अगर आपने solve किया, solve करने बेट गए तो थोड़ा lengthy हो जाता है इसलिए superposition theorem gate के level में जहाँ superposition theorem के base पर problem आएगा कि वहाँ आपको superposition theorem और उसके जो properties है वो लगा कर ही आपको solve करना है तभी आपको superposition theorem gate में use करना है बाकी आपको अगर सीधा सा problem पुछा गया कि किसी भी element के बीच में आपको current चाहिए उसमें से flow होने वाला current या तो पिर उसके across का voltage चाहिए तो at that time आपके लिए convenient nodal analysis, mesh analysis नहीं तो फिर source transformation ठेवेनिंस theorem, Norton's theorem ऐसे बहुत सारे ways है तो वो ways सबसे पहले आपको follow करने superposition theorem बहुती worst के साथी है तभी आपको लगाना है देखो superposition theorem के लिए properties रहती homogeneity property, additivity property तो इस property के best पर अगर problem आते तो आपको definitely superposition theorem बहाँ apply करना पड़ेगा इसके लिए superposition theorem में यहाँ आपको सिखा रहा हूँ ठीके, तो ठीके superposition theorem पहले क्या है यह मैं पहले आपको बता देता हूँ आपकी फिर से revision हो जाएगी देखो अगर मानो मुझे 2 ohm resistor में से current चाहिए तो superposition theorem अगर मैंने apply किया तो according to superposition theorem statement कैसे आएगा अगर मुझे 2 ohm resistor में से current चाहिए या तो भी उसके across का voltage चाहिए तो मुझे क्या करना पड़ेगा कोई भी independent source जो भी आपको network में दिखाए दे रहे तो उसमें से one time एक time पर आपको एक ही independent source लेना पड़ेगा तो आगर मैंने सबसे पहले 3 ampere का current source लिया तो ये 5 volt का एक voltage source आपको दिखा दे रहा ये भी एक independent voltage source है और ये 15 volt का source ये भी एक independent voltage source है तो उन्हें आपको short करना पड़ेगा अगर मैंने बाद में फिर 3 ampere का current source लेके फिर case number 2 में मैं क्या करूंगा 5V का voltage source लूँगा फिर at that time ये 15V का तो मैं deactivate करूंगा ही तो इसे short तो मैं करूंगा ही और ये जो 3A का current source है उसे में open करूंगा तो आपको एक बात हमेशा follow करनी है कि अगर किसी भी element के across अगर आपको voltage चाहिए या तो फिर उसमें से जाने वाले current आपको चाहिए तो at that time at one time पे आपको one independent source वहां consider करना पड़ेगा और बाकी सारे independent sources को आपको deactivate करना पड़ेगा यही आपका superposition theorem बताता है तो superposition theorem कहा कहा applicable है तो superposition theorem is only applicable to linear, passive and bilateral network ठीके किसी भी linear, passive and bilateral network के लिए आपका superposition theorem definitely applicable है तो आप कहेंगे कि अगर superposition theorem से थोड़ा problem आपका lendी हो जाता है तो superposition theorem हम क्यों apply करें तो बिल्कुल सही आपकी बात superposition theorem आपको तभी apply करना है कि कोई आपके पास वे ही नहीं है solve करने के लिए तो at that time आपको superposition theorem apply करना है किसी property के base पर आपका numerical आता है gate पे तो at that time superposition theorem आपको definitely apply करना पड़ेगा और एक application है superposition theorem application के लिए अगर AC analysis की बात की जाए ये तो हमारा DC पे सारा खेल चल रहा है अभी तक तो लेकिन अगर AC analysis की बात की जाए तो AC analysis में अगर आपको किसी भी element के बीच में current चाहिए आ तो फिर उसका across का voltage चाहिए और at that time आपको number of independent sources दिखाई द या है और उसकी frequency अलग है और और एक source है उसकी frequency अलग है तो at that time frequency जब अलग-अलग होगी उस sources की तो आप हम AC analysis में detail में उसका बात करेंगे ही लेकिन आपको यहाँ में बता देता हूँ थोड़ा तो at that time क्या होगा frequency अगर अलग-अलग होगी उस sources की और आपको किसी element से response connect हो तो at that time आपको क्या करना पड़ेगा सिर्व आपके पास एक ही chance से फिर कि आपको superposition theorem ही अपलाए करना पड़ेगा एक ही वे आपके पास बाकी सारे जो भी है वहाँ mesh analysis, nodal analysis, super node, super mesh, thevenin's theorem, norton's theorem यह सारे जो भी हमारे ways वह वहाँ फेल हो जाते वह at that time कप जब frequency आपकी vary ह हो रही हो मतलब किसी source का एक source है उसकी frequency अलग हो और दूसरा independent source है उसके लिए frequency अलग हो तो at that time आपको superposition theorem apply करना ही पड़ेगा ठीके तो superposition theorem study करना हमारे लिए important है तो आभी DC analysis में यह हम study कर ही लेते फिर बाद में हमारे लिए दिख करने आएगी और यह जो properties के base पर gate पे numerical सा आते homogeneity property, additivity property तो at that time आपको superposition theorem apply करना ही पड़ेगा ठीके तो देखते ही superposition theorem क्या होगा तो यह तो मैंने आपको बता दिया simple manner से कि superposition theorem कैसे act करता है ठीके तो कोई भी network हो जहाँ number of dependent sources, independent sources connect हो ठीके कोई भी network में मतलब यहाँ मैंने independent sources ही draw किये, dependent draw नहीं किये लेकिन dependent sources भी present हो, independent sources भी present हो, number of present, more than one चाहिए, ठीके, only one independent source present है तो superposition theorem apply करना ही नहीं चाहिए, ठीके, वहाँ तो common sense आपको use करना ही पड़ेगा, two or more independent sources present हो, और dependent sources भी हो, dependent हो या ना हो, उससे कोई फरत नहीं पड़ेगा, लेकिन two or more अगर independent sources present हो, तो यह theorem आपका वहाँ applicable होगा, और किस cv element के बीच में आपको response चाहिए, तो वो response easily निकल जाएगा, तो मैंने क्या कहा, current source मैंने consider किया, तो उस current source जब मैंने consider किया, तो एक बात हमेशा याद मेरे को, मैं पहले यह बता देता हूँ, अगर आपके पास कोई independent voltage source network में present है, number of sources present है, उसमें अगर आपने, मानो अगर म voltage निकालो, तो मुझे यह बाकी के जो independence sources है, उनको at that time, in that case, मुझे independent बाकी के जो independence sources है, उनको deactivate करना पड़ेगा, तो मैं वहाँ क्या करूंगा, उनको deactivate करने के लिए देखूंगा पहले, कि वो independent voltage source है, या independent current source है, अगर वो independent voltage source होगा, तो at that time, आपको उसे short circuit करना और अगर वो independent current source होगा, तो at that time, आपको उसे open circuit करना पड़ेगा, तो independent voltage source को आप short circuit करेंगे, और अगर independent current source है, तो at that time, आप उसे open circuit करेंगे, तो देखो independent voltage source का जो internal resistance होता है, वो कितना चाहिए, ideally वो 0 होता है और ideally independent voltage source का internal resistance 0 होने की वज़े से अगर आपको उस independent voltage source को अगर deactivate करना है तो at that time मुझे क्या करना पड़ेगा उसको short करना पड़ेगा क्योंकि उसका resistance 0 ओम रहता है ideally अगर उस independent voltage source का internal resistance question में गिवन होगा तो at that time उस independent voltage source को उसके internal resistance से आपको वहा वो replace करना पड़ेगा ठीके internal resistance से लेकिन गेट के लिए ideally problem पूछ जाते तो at that time independent voltage source का internal resistance हमेशा 0 ओम होता है इसलिए independent voltage source को आप short circuit करेंगे और independent current source का जो internal resistance होता है वो ideally infinite होता है इसलिए आप independent current source को open circuit करेंगे ये मेरी बात अभी आपको clear हो गई होगी कि हम independent voltage source को short circuit और independent current source को open circuit क्यों करते ये ideal condition पे होता है और ideal condition से ही आपको ये problem आएंगे तो at that time आपको ऐसा ही behavior करना पड़ेगा कि independent voltage source को आपको short circuit करना पड़ेगा और independent current source को open circuit करना पड़ेगा जब भी कोई अलग वाले independent source की बात की हो तो at that time अभी आपको अच्छे से clear हो गया होगा तो 3A का source मैंने consider किया तो ये दोनों आपको voltage source दिखाए दे रहे independent voltage source तो उनको आपको deactivate करने के लिए दोनों को short करना पड़ेगा वैसे ही अगर मैंने 5V consider किया तो ये 3A का current source को deactivate करना पड़ेगा at that time और 15V का भी deactivate करना पड़ेगा तो 3A का तो independent current source है तो उसे हम open circuit करेंगे और 15V का independent voltage source है तो इसे हम shock circuit करेंगे जब भी हम 5V को activate करेंगे तो at one time आपको one independent source को activate करना है तो मैं क्या करूंगा एक-एक case लोंगा तो यहाँ कितने हमारे independent sources present है there are 3 independent sources present तो हमारी यहाँ 3 cases बनेंगी 3 cases मतलब 3A से 3A जब हम लेंगे यह बागी के 2 short करकर 2 ohm में से current निकालेंगे अगर मुझे 2 ohm में से current चाहिए मानो 2 ohm में से current I flow हो रहा है तो यह मुझे निकालना है और मुझे superposition थेर में अपला करना है तो 3A current से 2 ohm में कितना current जाएगा यह इसके लिए 5V 15V हम short करेंगे तो वो बनेगी हमारी case number 1 तो case number 1 में अगर मैंने कहा कि इसमें से current I dash जा रही है तो ठीक है I dash हम निकालेंगे फिर हम consider करेंगे case 2 case 2 में हम consider करेंगे कि 5V का source है कि वो activate है बाकी के deactivate है तो यह तो open हो जाएगा 3A current source 15V का short हो जाएगा और इस 5V source की वज़े से यहाँ 2M में कितना current आ रहा है तो इसे यह अगर हमने निकाला तो उसे हम I double dash से denote करेंगे आप कईसे भी denote कर सकते वेसे ही case 3 बनेगी जितने sources उतने cases अगर case 3 बनाई तो case 3 में यह 15V का voltage source है इंडिपेंडन voltage source यह activate रहेगा तो यह short रहेगा और यह current source इसे लिए open रहेगा 15V की वेज़े से 2M में कितना current आता है तो वो I triple dash हम consider करेंगे और 3 current finally यह सारे cases discuss करने के बाद 3 current हम add करेंगे final 2M में कितना current जा रहा है यह दिखाने के लिए I dash plus I double dash plus I triple dash ऐसे 3 current हम add करेंगे और उसके addition करने के बाद इस 2M में से effective current आपका कितना जा रहा है जो भी current जा रहा है यह सारे sources जब present होंगे तो at that time उतना current इस 2M में से जाएगा यह निकालने के लिए तो यह बहुती lengthy method तो यह superposition theorem आपको generally apply नहीं करना है जहाँ apply करने की जरूरत पड़े only at that time आपको at that instant आपको वो apply करना है तो यह जो principle मैंने आपको बताया यह network draw करके तो यह principle additivity principle है ठीक है कि किसी भी element के बीच में आपको response चाहिए तो एक-एक independent source consider करके बाकी के सारे deactivate करके at a time one independent source consider करके आपको एक-एक consider करके तीनों की फिर addition करके आपको current निकालना पड़ेगा एक्जाम्पल में अच्छे से आपको clear हो जाएगा मैं जो यह आपको बता रहा हूँ ठीक है तो यह dependent current source या voltage source या present होता मानों अगर मैं करता कि इस atom के यहाँ एक independent voltage source present है जिसका voltage है 3VX तो क्या यह independent voltage source आप open circuit या short circuit करेंगे या तो फिर इसे consider करेंगे नहीं only आपको independent current source and voltage source को ही consider करना है dependent source अगर circuit में दिखे तो वो वेसा का वेसा ही रखना है उससे आप अगर voltage source होगा तो short circuit या current source होगा तो open circuit ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते कोई भी dependent स्वारी dependent कोई भी source present हो dependent voltage source हो या dependent current source हो मानो यह dependent current source या present है तो क्या आप इसे open circuit करेंगे बिल्कुल नहीं करेंगे उसको वेसा का वेसा रखकर ही सिर्फ आपको independent source के साथ ही आपको खेलना पड़ेगा यह dependent source के साथ कभी मत खेलना इतना यह बात हमेशा ध्यान में रखो नहीं तो आपका answer wrong हो जाएगा ठीक है तो superposition theorem का यह एक additivity principle है वेसा ही एक principle है homogeneity principle वो मैं अभी आपको बता देता हूँ और फिर अगले वाले episode से हम numerical discuss करेंगे तो बहुत ही important principle है homogeneity principle जो gate के लिए उसके basis पर सारे problems जादा तो आते अगर superposition पे आते तो ठीक है तो देख लेते हैं तो देखो homogeneity principle if a scalar or constant is multiplied to the excitation which is given to the linear passive network then the response also gets multiplied with the same scalar or constant तो देखो इसका मतलब मैं इस एक network के example से आपको यहाँ बताता हूँ देखो मानों यह atom और atom यह दोनों resistors parallel में है ठीक है तो और यह 2 ohm का resistor है और 6 volts अप्लाई यहाँ से जा रहा है ठीक है 6 volts का supply with polarity plus minus ठीक है तो देखो 8 और 8 ohm देखो सबसे पहले मुझे यहाँ का current चाहिए मतलब 2 ohm में कितना current जाएगा अगर मुझे चाहिए तो मैं कैसे निकालूंगा 8 ohm parallel to 8 ohm मतलब क्या होगा 4 ohm वराबर यह 2 same resistor थे उसका parallel combination तो 4 हुआ इसका answer तो 4 ohm और 2 ohm दोनो series में आ जाएंगे फिर और 4 ohm 2 6 और 6 divided by 6 मतलब 1 ampere current यहाँ से जाएगा ठीक है तो 1 ampere current यहाँ से जा रहा है तो यहाँ distribute होगा और यहाँ भी distribute होगा क्योंकि यह parallel combination है और दोनों same resistor से तो यहाँ कितना current जाएगा 0.5 ampere और यहाँ कितना current जाएगा 0.5 ampere ठीक है तो अगर मा 6 किया जो 18 volt है ठीक है मतलब 6 volt की जगक पर अगर मैंने 18 volt apply किया 3 से मैंने इसे multiply किया इस voltage source को और 18 volt अगर किसी network को दिया तो जिस factor से मैंने multiply किया तो यह हुआ आपका constant तो इस constant से मैंने multiply किया तो यहाँ सारे जो भी values है मतलब यह सारे currents उस constant से multiply हो जाएगे मतलब मानों यह 18 voltage और 18 volt आ रहा है और यह 3 से multiply करकर आया 3 into 6 18 ठीक है तो 3 से मैंने multiply किया इस voltage source को तो 3 times हमारा voltage बढ़ा तो यह current भी सारे 3 times बढ़ेंगे तो इस 1 ampere जो हमारा current आ रहा है यहाँ तो 1 ampere की जगह पर यहाँ कितना होगा 3 ampere flow होगा इस 0.5 ampere की जगह पर 1.5 ampere flow होगा वेसे भी 1. ampere flow होगा ठीक है तो यह prove करते है तो देखो यह 8 ohm और 8 ohm का resistor है तो 4 ohm 4 or 2 6 तो 6 ohm का resistor इस 6 volt के across है तो 6 volt का मैंने अगर 18 volt किया तो 18 divided by 6 ohm का resistor मतलब 18 by 6 मतलब कितना answer आता है 3 ampere तो इस 1 ampere का 3 ampere हुआ वेसे इस 0.5 ampere का 1.5 ampere हुआ इस 0.5 ampere का भी 1.5 ampere हुआ तो 1 into 3 3 ampere 0.5 into 3 1.5 ampere 0.5 into 3 1.5 ampere तो यह कैसे आया इस 6 volt की जगह पर मैंने 18 volt लखा मतलब किसी constant से मैंने इस voltage source को multiply किया मतलब मैंने 3 times multiply किया तो हमारा जो k या तो फिर x हम इसे कहेंगे तो x की value के आएगी 3 मतलब 3 से हमने multiply किया तो सारा response 3 से multiply हो गया देखो मानो अगर मैंने voltage की बात की तो देखो इसके across कितना voltage रहेगा यहाँ अगर सबसे पहले 1 ampere का current जा रहा था सबसे पहले तो यहाँ 2 ohm का यह resistor है तो IR 2 into 1 मतलब यहाँ 2 volt present था ठीके बाद में कितना हुआ 3 ampere current गया और 2 ohm resistor है तो कितना volt हुआ 6 volt इसके across मतलब 3 volts से 2 into 3 3 factor से यह voltage भी multiply होगा तो सा सारा response आपका उस factor से multiply हो गया so if any scalar or constant is multiply to the excitation यहाँ current source भी हो सकता है यह voltage source भी हो सकता है किसी भी excitation को आपने multiply किया किसी scalar or constant से जो भी किसी linear passive network को आप दे रहे तो response सारा जो भी response से वो भी multiply होगा उसी scalar or constant से तो इतना आप ध्यान में रखो तो आगर मैंने माना उसे x कि यह x constant है तो वो x constant है तो अगर मैंने कहा कि मेरा सबसे पहले voltage था मतलब अगर voltage new अगर आपने निकाला new voltage वो response multiply होने के बाद मतलब वो constant multiply होने के बाद तो voltage new voltage अगर आपने निकाया तो आपका voltage कितना रहेगा x into old voltage ठीके मतलब पहला कितना voltage present था उससे उस factor से multiply किया x times वो x यह factor है multiply किया उस old voltage को तो आपको new voltage मिला उस factor से वो increase हुआ multiply हुआ वैसा ही current अगर मैंने बात किया कि new current कितना आएगा तो वो भी उस factor से multiply होगा जिस factor को आपने excitation के साथ multiply किया था excitation को उस constant से multiply किया था तो वही वो constant है जो सारे response के साथ multiply होगा तो old current के साथ भी वो multiply होगा तो आपको new current भी उस factor की वज़े से अलग मिलेगा जो उस factor से multiply होगा आपका old current वैसे अगर मैंने power की बात की new power कितने आएगी तो new power यहाँ आपकी x times old power ऐसा नहीं आएगा at that time आपकी क्या आएगी x square into old power आएगी वो आपको हमेशा non-linear मिलेगा यह जो power होगी आपकी वो x square से multiply होगी old power के साथ क्योंकि voltage into current तो voltage का x factor और current का x factor अगर हमने किया तो यहाँ x square आएगा यहाँ जो भी आपका factor होगा उसके square proportion में आपकी power बढ़ रही है इसलिए अगर आपने कई पढ़ा होगा कि superposition theorem में power हम नहीं निकाल सकते तो superposition theorem power निकालने के लिए applicable नहीं है ठीके मतलब मैं कैसी बात कर रहा हूँ अगर मैंने वहाँ आपको network डॉकर की दिया था number of sources वहाँ present है independent sources तो एक-एक sources आपने consider करकर उसमें response पुछा current voltage निकाला एक-एक element consider करके और finally वह current और voltage आपने तीनो sources थे तो तीनो का add किया तो आपको final voltage या final current आ गया वैसा अगर हमने power के बारे में किया कि एक independent source लेंगे उसकी power निकालेंगे फिर दूसरा लेंगे दूसरे से response के across की तो ऐसा अगर आपने किया और finally आपने addition किया तीनो power का तो आपको जो power मिलेगी उस response के across की तो वो गलत मिलेगी इतना आप ध्यान में रखो इसलिए superposition theorem is not applied to find out the power it is only applied to find out the voltage and current responses ठीके तो power निकालनी हो तो superposition theorem से apply नहीं करते अगर आपको power चाहिए और superposition theorem apply करके ही चाहिए तो आपको उस element के across का voltage या फिर उसमें से जाने वाला current दोनों निकालके superposition से दोनों निकालके finally जो final आपका voltage और current आएगा उसे V into I करके आपको final power आएगी इसलिए आप हमेशा याद में रखो कि power आप calculate नहीं कर सकते superposition theorem के हिसाब से voltage और current ही कर सकते इतना आप ध्यान में रखो और ये factors का ये जो relation है ये relation ही homogeneity के लिए आपके लिए काम में आने वाला है तो ये relation भे आप याद में रखो तो देखो मैं और एग एग एग्जांपल लेता हूँ देखो एक linear bilateral network के थीक है आपके पास एक linear bilateral network के वहाँ आपने supply दिया है 2.5 volt का supply दिया है यहां से current जा रहा है मानो 4 ampere जा रहा है और output पे आपका current आ रहा है यहाँ 2 ampere थीक है तो यही linear bilateral नेटवर्क वही linear bilateral नेटवर्क को मैंने अगर excitation दिया वेसाई वही linear bilateral network को मैंने excitation गिया मानो 12.5 volt मतलब इस 2.5 volt को मैंने 5 से multiply किया तो आपका x factor कितना है आप 5 तो 5 से मैंने multiply किया तो ये 12.5 volt अगर मैंने यहाँ apply किया तो ये 4 ampere की भी 5 से multiply होगा तो यहाँ से कितना करें जाएगा 20 ampere और ये 2 ampere भी 5 से multiply होगा तो यहाँ से कितना करें जाएगा 10 ampere तो ऐसे ही superposition का ये जो homogeneity principle है यह apply होता है कि कि किसी भी constant से अगर आपने excitation को multiply किया तो सारे responses उस constant से multiply हो जाएगे तो ये homogeneity principle अच्छे से याद में रखो इस पर gate पे ज़्यादा problems आते हैं हमेशा एक एक problem तो होता है homogeneity principle बहुत ही important है gate point of view से तो यह आप ध्यान में रखो उम्मीद करता हूँ superposition theorem की सारे जो भी concept से वो आभी आपको समझ में आ गए होंगे अगले वाले episode में हम numericals discuss करेंगे ठीक है तो मिलते अगले वाले episode में Thank you